नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बच्चों, CLASS 6 SCIENCE ki worksheet हम करेंगे, वर्कशीट नंबर 35 19 फरवरी की। अगर आपको ये वर्कशीट पूरी देखेंगे तो ज़रूर समझ में आएगी और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, हमें सपोर्ट कीजिएगा बेटा। देखिए, पत्तियां सूर्य के प्रकाश, क्लोरोफिल, पानी और कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में भोजन तैयार करते हैं। सही बात है। इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। इस प्रक्रिया में ऑक्सीजन जरूर निकलती है, जैसा हम जानते हैं, जैसा हमें यहाँ पर दिख भी रहा है, ऑक्सीजन निकलेगी। पत्तियों द्वारा बना हुआ भोजन पौधे के विभिन्न भागों में संचित होता है। इसी के ऊपर पहला सवाल है, तो पहले में क्या आएगा? देखो, पानी के साथ क्या मिलेगा, यहाँ पे क्या लिखेंगे आप? तो यहाँ आप लिखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड। क्या आएगा? Carbon dioxide. इस पहले ब्लैंक में आपको लिखना है कार्बन डाइऑक्साइड। और इसके विपरीत जब ये चीज़ बनाते हैं तो क्या बनाते हैं? ग्लूकोज बनाते हैं। जो ये बनाते हैं ऑक्सीजन के साथ साथ ऑक्सीजन जो निकलती है, इसमें प्रोडक्ट क्या बनता है? ग्लूकोज। ग्लूकोज ऐसा एक प्रोडक्ट ये बनाते हैं। ठीक है। आलू भोजन को डैश के रूप में संचित करता है, तो या तो इसको स्टार्च कहते हैं बेटा, या कुछ लोग इसको कहते हैं मंड। कोई भी एक नाम आप लिख सकते हैं। ठीक है, मंड या स्टार्च, मंड। ठीक है, अब आगे देखिए, तना मिट्टी से पानी और खनिज लवण को अवशोषित करता है। तो भाई ये सही तो बात नहीं है, तने तो नहीं करते। यहाँ पर क्या होना चाहिए था उत्तर? यहाँ पर होता है जड़ें, ये होना चाहिए जड़ें मिट्टी से पानी और खनिज लवणों को सोखते हैं। पत्तियां पौधे को सीधा खड़े रखते हैं। जी नहीं, यहाँ पत्तियों की जगह होना चाहिए था तने, बाकी सही है। जड़ें पत्तियों में पानी का संवहन पहुंचाया करते हैं। जड़ें नहीं होगा बेटा, यहाँ पर होगा तने। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपके पास, जिसमें आपको वाष्पोत्सर्जन जो है उसकी प्रक्रिया पत्तियों में जब पानी निकलता है उसको कहते हैं, उसका एक डायग्राम आपको दिखाना है। और साथ ही साथ फूल के जो मुख्य भाग हैं, बाह्य दल, पंखुड़ियाँ। बाह्य दल जो होता है वह बाहरी भाग होता है जो विकसित हो रही कली को घेरता है। फूल का रंगीन भाग पंखुड़ियाँ। पुंकेसर फूल का नर भाग जो परागकोश और तंतु से बना होता है फिलामेंटल एंथर से। स्त्री केसर फूल का मादा भाग जिसमें वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय होता है। तो फूल का चित्र बनाना है हमें और एक वाष्पोत्सर्जन का भी चित्र हमें बनाना। आइए देखते हैं। तो देखिए, इसमें तो हमारा ये वाला पिक्चर आ सकता है बहुत आराम से। तो इसमें हमारा वाष्पोत्सर्जन जो तीसरा क्वेश्चन है उसमें हम ये वाला पिक्चर जरूर बना सकते हैं। बहुत ही आसान सा, बहुत ही सिंपल सा पिक्चर बनेगा हमारा। वाष्पोत्सर्जन को ही अंग्रेजी में क्या कहते हैं? ट्रांसपिरेशन कहते हैं। तो थर्ड में तो आप ये बना सकते हैं। फोर्थ देखिए, तो देखो बेटा, इसमें फिर हम ये बता सकते हैं फोर्थ क्वेश्चन के आंसर में कि जायांग और पुमांग जो होंगे उसमें स्त्री केसर होगा, अंडाशय वर्तिका वर्तिकार्ग होगा, पुंकेसर स्टेमन में परागकेश पंततु और दल या पेटल होगा, बाह्य दल सेपल होगा, अंडा कोशिकाएं भी होंगी। तो ये हमारा एक वर्कशीट जो है ये वाली इसी के साथ समाप्त हो गई दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स और हमें सपोर्ट करते रहें। धन्यवाद।